Hello student, most welcome to all of you. जय हिंद सभी साथियों को। दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel dev competition classes में। दोस्तों आज हम आपके लिए Coding Decoding की ये तीसरी क्लास लेकर आए हैं। इससे पहले हमारी दो क्लासेस Coding Decoding की कंप्लीट हो चुकी हैं, तो अगर आपने वो दो क्लासेस नहीं देखी हैं तो देख लीजिएगा। दोनों क्लासेस का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज दोस्तों इस क्लास में हम अपना नंबर कोडिंग जो टाइप है हमारा वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नंबर कोडिंग के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट जो हैं वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उसके बाद आपकी एसएससी द्वारा जो पिछले वर्ष कुछ वर्षों में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं नंबर कोडिंग के, वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। इसलिए दोस्तों क्लास में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा और अगर दोस्तों क्लास पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर करिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर नंबर कोडिंग के टाइप के बारे में। तो देखिए यहाँ पर जो नंबर कोडिंग के टाइप हैं वो दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला टाइप देखिए क्या है, जिसमें हमें यहाँ पर लिखा गया है टीयर को लिखा गया है चौवालीस, मैंगो को लिखा गया है चालीस, तो रीजन का कोड हमें बताना है कि क्या होगा। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है, ये जो नंबर बनता है ये लेटर की प्लेस वैल्यू से ही बनता है। तो अगर दोस्तों आपको प्लेस वैल्यू नहीं याद है तो ये टाइप आप नहीं कर पाएंगे, इसलिए सारे लेटर की प्लेस वैल्यू जरूर याद कर लीजिएगा। ठीक है, एक सेपरेट वीडियो भी हम आपके लिए बना देंगे जिससे हम लेटर की प्लेस वैल्यू और अपोजिट लेटर कैसे याद करेंगे आप आसानी से, वो हम आगे बना देंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर टाइप फर्स्ट में क्या है, आ, सभी लेटर की प्लेस वैल्यू का यूज करके एक नंबर बनाया जाता है। और टाइप सेकंड में क्या होता है कि हर लेटर से एक नया नंबर बनता है। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो बारह, पंद्रह, बाईस, पांच दूसरे वाले में लिखा है, यानी ये हमारा टाइप सेकंड है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें लेटर की प्लेस वैल्यू लिखनी है। ठीक है, तो इसकी प्लेस वैल्यू पहले में लिखेंगे तो बीस, पांच, एक और अठारह। तो इसको अब हमें क्या करना है, ऐड करना है। ठीक है, तो जब हम इसे अब ऐड करेंगे तो बीस, पाँच, पच्चीस, एक, छब्बीस और अठारह चौवालीस हो जाएगा। यानी यहाँ पर सीधे सीधे लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड कर दिया गया है। अब हर बार जरूरी नहीं कि आपको एग्जाम में इतना आसान क्वेश्चन मिल जाए, वहां पर कुछ और भी हो सकता है। तो क्या-क्या कंडीशन बन सकती हैं वो आगे अभी हम डिस्कस करेंगे क्लास में। तो यहाँ पर देखिए रीजन का कोड क्या हो जाएगा, इसकी प्लेस वैल्यू हो जाएगी अठारह प्लस पाँच प्लस एक प्लस उन्नीस प्लस पंद्रह और प्लस चौदह। ठीक है, अब इनको सभी को हमें जोड़ना है। अठारह पाँच तेईस एक चौबीस, चौबीस और नौ हमारा हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस दस तैंतालीस, तैंतालीस और पाँच अड़तालीस, अड़तालीस दस अट्ठावन, अट्ठावन और चौदह हमारा हो जाएगा बासठ। यानी इसका जो नंबर आएगा, कोड बनेगा वो बनेगा बासठ। ठीक है, तो ये टाइप फर्स्ट है हमारा। अब टाइप सेकंड में देखिए क्या है, यहाँ भी हमें प्लेस वैल्यू ही लिखनी है। तो सबसे पहले इसकी प्लेस वैल्यू लिखते हैं तो बारह, पंद्रह, बाईस और ये पाँच। ठीक है, अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर सीधे सीधे इनकी प्लेस वैल्यू ही लिखी गई है, बारह, फिर लिखा गया पंद्रह, फिर लिखा गया बाईस और फिर लिखा गया है पाँच। ठीक है, तो यहाँ वहां भी आपको एग्जाम में इतना आसान क्वेश्चन मिल जाए ये कोई जरूरी नहीं है। ठीक है, तो अब बात करते हैं इसमें देखिए कितने अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले है लेटर की प्लेस वैल्यू ऐड करके, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जब हम सबसे पहले अभी जो क्वेश्चन हमने टाइप फर्स्ट में सॉल्व किया उसमें हमने क्या किया, लेटर की प्लेस वैल्यू को सीधे सीधे ऐड कर दिया था। तो यहाँ हमने टाइप फर्स्ट में क्या करेंगे, हम लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड कर देंगे। दूसरा टाइप देखिए क्या है, जिसमें हम लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड करके उसमें कुछ प्लस या कुछ माइनस भी कर सकते हैं, ठीक है, कोई नंबर प्लस या माइनस कर सकते हैं। तीसरा टाइप हमारा ये बनेगा जिसमें हम लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड करके उसमें किसी नंबर से हम गुणा कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और चौथा टाइप ये बनेगा जिसमें हम लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड करके कुछ उसमें किसी नंबर से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कभी-कभी क्या होता है, ये जो टाइप फर्स्ट में कभी-कभी जैसे हमने लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड किया, कभी-कभी क्या होता है लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड करने पे आंसर नहीं आता है, वहाँ पर उनकी अपोजिट प्लेस वैल्यू ले ली जाती है। जैसे कि हम एग्जांपल के तौर पर एक लें तो जैसे टू को लिखा गया है उन्नीस, ठीक है। अब अगर हम इनकी प्लेस वैल्यू लेते हैं तो ये हो जाएगा बीस प्लस पंद्रह, तो ये हो जाएगा बीस पंद्रह पैंतीस, जबकि बना कितना है उन्नीस। अब उन्नीस देखिए कैसे बनेगा, तो यहाँ पर क्या किया गया, इनकी अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू ली गई, जैसे डी का अपोजिट जी होता है और ओ का अपोजिट एल होता है, तो इसकी प्लेस वैल्यू सात है, इसकी बारह, तो बारह सात उन्नीस, ठीक है। तो जैसे चार टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर बने हैं उसी चार टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर भी बनेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू को सबसे पहले ऐड कर सकते हैं, दूसरा अपोजिट प्लेस वैल्यू को ऐड करके उसमें कुछ प्लस या माइनस कर सकते हैं, तीसरा अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड करके उसमें कुछ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, और चौथा बनेगा अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड करके उसमें कुछ डिवाइड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो टोटल ये आठ टाइप के क्वेश्चन इसमें बन सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो एन है, यानी कि जो जिस वैल्यू को हम प्लस या माइनस गुणा या भाग करेंगे तो वह वो वैल्यू जो है वो समान भी हो सकती है, यानी सेम भी हो सकती है, और वो वैल्यू डिफरेंट भी हो सकती है, यानी अलग-अलग भी हो सकती है, ठीक है। अब देखिए अलग-अलग होने के भी कोई लॉजिक होंगे, ठीक है। ऐसा तो है नहीं किसी ऐसे ही अलग-अलग नंबर से जो है उसमें प्लस माइनस या मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इसके तीन लॉजिक हैं। पहला लॉजिक है total number of letter, total number of letter यानी कि कुल अक्षरों की संख्या से, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ लेटर यानी जितने लेटर होंगे उससे प्लस या माइनस किया जा सकता है, या फिर उसी नंबर से गुणा किया जा सकता है, या उसी नंबर से भाग किया जा सकता है। दूसरा इसमें बनेगा total number of vowel, total number of vowel यानी कि कुल स्वरों की संख्या से, ठीक है। जितने स्वर हों, हो सकता है वो वैल्यू प्लस या माइनस कर दे या गुणा कर दे या डिवाइड कर दे। और तीसरा बनेगा इसमें टोटल नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट यानी कि व्यंजनों की संख्या से।
ठीक है, जितने उसमें उस वर्ड में कॉन्सोनेंट होंगे यानी कि व्यंजन होंगे उनसे जो है प्लस माइनस या फिर गुणा या भाग किया जा सकता है। तो टोटल यहाँ पर चार तो टाइप इससे बन जाएंगे इन्हीं लेटर की प्लेस वैल्यू से, और चार टाइप बन जाएंगे इनके अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू से। ठीक है, तो यहाँ टोटल आठ टाइप बनने बनेंगे। इसी टाइप से जो टाइप सेकंड है हमारा, जिसमें हर लेटर से एक नंबर बनता है, उसमें भी यही लॉजिक हमारे काम करेंगे। ठीक है, तो अब देखिए हम सीधे चलते हैं आज के अपने जो क्वेश्चन हमने लिए हैं। तो ये हमारा है आज का दोस्तों पहला क्वेश्चन। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अब देखिए, अगर आप हमारे क्लास नोट्स की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel reasoning by devendra pratap के नाम से जो है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। पूरी सॉल्व पीडीएफ जो है आपको मिल जाएगी वहां से, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन लिखा गया है वी, और वी को लिखा गया है चौदह। ठीक है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें प्लेस वैल्यू ही लिखना है। तो वी की सबसे पहले हम प्लेस वैल्यू लिखते हैं डब्ल्यू ई की, तो डब्ल्यू की प्लेस वैल्यू तेईस होती है और ई की पांच। अब देखिए इनको क्या करेंगे, हमें ऐड करना है, तो ऐड करेंगे तो आ जाएगा अट्ठाईस, जबकि यहाँ पर देखिए लिखा क्या है चौदह। तो अब बताइए अट्ठाईस से चौदह कैसे बनाया जा सकता है, तो अगर इस नंबर में हम दो से डिवाइड कर दें इसको तो चौदह बन जाएगा। ठीक है, अच्छा दे, देखते हैं आगे यही लॉजिक चल रहा है क्या। तो आगे लिखा गया है बीट को लिखा गया है सेवन, तो यहाँ पर बीट की प्लेस वैल्यू हम लिखेंगे बी ई ए टी, ये हो गया दो पांच एक बीस। अब सभी को जोड़ देंगे तो आ जाएगा पांच दो सात एक आठ और बीस आठ अट्ठाईस। ठीक है, अब देखिए इसमें अगर हम दो से ही भाग करेंगे तो आंसर चौदह आएगा, जबकि यहाँ लिखा है कितना सात, तो सात कैसे आएगा अब इसमें, तो अगर इसमें हम चार से भाग कर दें तो यहाँ पर सात आ जाएगा। अब देखिए पहले वाले में दो से भाग हुआ, दूसरे वाले वर्ड में चार से भाग हुआ, तो क्या लॉजिक हो सकता है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर पहले वी में दो लेटर हैं इसीलिए दो से भाग हुआ है, बीट में चार लेटर है तो चार से भाग हुआ है। तो यहाँ पर हमसे पूछा गया है साइड की कोडिंग क्या होगी, तो देखिए साइड में कितने लेटर हैं हमारे तीन, यानी सबसे पहले तो इनकी प्लेस वैल्यू लिखते हैं उन्नीस एक चार। अब इनको जब जोड़ेंगे तो उन्नीस एक बीस चार चौबीस आएगा। अब इसमें देखिए डिवाइड किससे करेंगे, टोटल नंबर ऑफ लेटर यानी कितने लेटर हैं इसमें तीन लेटर हैं, तीन से डिवाइड कर देंगे, तीन अट्ठे चौबीस यानी आठ राइट आंसर हमारा आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका वो सही है। ठीक है, तो यहाँ पर ये टाइप फर्स्ट का क्वेश्चन था हमारा, क्या किया गया था, सभी लेटर की प्लेस वैल्यू को ऐड करके जितने लेटर थे उससे डिवाइड कर दिया गया था। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर लिखा है फ्लाई, फ्लाई को कोड किया गया है एक सौ उनतीस से। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले फ्लाई की हम जो है प्लेस वैल्यू लिखते हैं, तो छह प्लस बारह प्लस पच्चीस। ठीक है, अब इससे हमें बनाना है एक सौ उनतीस, तो इनको अगर ऐड करेंगे तो बारह छह अठारह हो जाएगा और 18 और 25, 8 5 13, 18 और 25 हो जाएगा हमारा 43 यानी 43। अब देखिए बनाना हमें कितना है, यहाँ पर 29 लिखा है, 43 से 29 काफी ज्यादा है, तो 43 से 29 कैसे बना सकते हैं, किसी नंबर से गुणा करके हम बना सकते हैं। तो अगर इसमें हम 3 से मल्टीप्लाई कर दें तो तीन तिया नौ, तीन चक्कू बारह, एक सौ उनतीस बन जाएगा। तो इसमें तो 3 से मल्टीप्लाई हुआ। अब आगे देखते हैं क्या 3 से ही मल्टीप्लाई हो रहा है। देखिए हैट यहाँ लिखा है, तो इसकी प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगी हैट की, ये हो जाएगी आठ एक बीस, ठीक है। तीनों को जोड़ देंगे तो हो जाएगा 29। अब 29 से देखिए बनाना कितना हमें 87, तो इसमें 3 से भाग कर देंगे तो 87 बन जाएगा हमारा, तीन नौ सत्ताईस, तीन दूना छह दो आठ, ठीक है। तो यहाँ 87 आ गया। अब हमें बताना है बीच की कोडिंग क्या होगी। तो यहाँ पर पहले लिखते हैं बीच, बी ई ए सी एच। अब इसकी प्लेस वैल्यू लिखते हैं 2 5 1 3 8, ठीक है। सबको अगर जोड़ेंगे तो कितना आएगा यहाँ पर देखिए पाँच दो सात एक आठ तीन ग्यारह, ग्यारह आठ आएगा उन्नीस, ठीक है। अब 19 से देखिए अगर सभी में तीन तीन से भाग हो रहा तो गुणा हो रहा था तो इसमें भी हम 3 से गुणा कर देंगे तो तीन नवा हो जाएगा सत्ताईस और तीन इकम तीन दो पांच यानी सत्तावन हमारा जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है वो यहाँ पर सही है, ठीक है। एक लॉजिक और बन सकता था, जैसे यहाँ हो सकता था टोटल नंबर ऑफ लेटर से भी मल्टीप्लाई कर सकते थे, जैसे 3 लेटर इसमें भी थे फ्लाई में और 3 हेड में भी थे, तो 3 से गुणा गुणा कर दिया। अब यहाँ 5 लेटर थे तो, तो जब 5 से हम मल्टीप्लाई करेंगे 9 को तो पाँच नौ पैंतालीस आएगा, यानी इकाई का अंक 5 आएगा, लेकिन 5 किसी भी ऑप्शन में नहीं है, इसका मतलब यहाँ सभी में सेम नंबर से मल्टीप्लाई की गई है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर दूसरा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3। अब ये हमारा है टाइप सेकंड का क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ हर लेटर से एक नया नंबर बना है, लिखा है क्लॉक। अब इसको लिखा गया है 4 13 17 4 12, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, देखिए यहाँ पर डैश लगा है सभी में, तो हमें पता है अलग अलग नंबर हैं, लेकिन अब जो क्वेश्चन आते हैं वहां डैश नहीं लगा होता है, तो हम वो सारे नंबर एक ही एक जैसे लिखे होते हैं, मतलब उनको हम जैसे यहाँ पर 13 था तो 13 भी पढ़ सकते हैं, 1 3 भी उसको हम पढ़, पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, इसकी प्लेस वैल्यू है 3 12 15 फिर 3 11। अब अगर देखें तो ये 3 से अगर 4 हमें बनाना है तो इसमें प्लस 1 करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा 12 से 13 बनाना है तो यहाँ भी प्लस 1 करना पड़ेगा, 15 से 17 बनाना है तो बीच में प्लस 2 करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा सी 3 से 4 बनाना है, यहाँ भी प्लस 1 करना पड़ना पड़ेगा, और 11 से 12 बनाना है तो यहाँ भी हमें प्लस 1 करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो बीच वाला अक्षर था उसमें प्लस 2 हुआ है, बाकी सभी में प्लस 1 हुआ है। तो फोन की कोडिंग देखिए हमसे पूछी गई है, तो फोन की कोडिंग क्या हो जाएगी, फोन। अब इसकी प्लेस वैल्यू होती है सोलह, ठीक है। अब सोलह होती है तो इसमें क्या करेंगे, एक ऐड करेंगे तो सोलह एक सत्रह हो जाएगा। ये होता है आठ, आठ में एक ऐड करेंगे नौ हो जाएगा। अब देखिए बीस वाली वैल्यू पंद्रह है, पंद्रह नंबर पे आता है, यानी पंद्रह में हमें दो ऐड करना है तो पंद्रह और दो सत्रह हो जाएगा। उसके बाद एन चौदह है, चौदह में एक ऐड करेंगे तो पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद देखिए ई पांच नंबर पे आता है। अब यहाँ पर यह भी लॉजिक हो सकता था कि ओ जो है क्लॉक में सिर्फ पहला ओ ही है, यहाँ पर जो स्वर है, तो हो सकता है सिर्फ स्वर में प्लस टू कर रहे हो। तो यहाँ पर देखिए अगर पांच स्वर स्वर वाला लॉजिक लगाते हैं तो पांच में दो ऐड करेंगे तो सात आएगा, लेकिन कहीं भी ऑप्शन में लास्ट में सात नहीं है, इसका मतलब इसमें प्लस वन ही किया गया है। तो पांच एक ये हो जाएगा छह, यानी आंसर हमारा बनेगा सत्रह नौ सत्रह, सत्रह नौ सत्रह पाँच छः, सॉरी पंद्रह छः, ठीक है, सत्रह नौ सत्रह पंद्रह छः, तो सत्रह नौ सत्रह पंद्रह छः ऑप्शन नंबर सी में है हमारा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा टाइप सेकंड का क्वेश्चन नंबर तीन। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। अब यहाँ पर देखिए गोल्फ को कोड किया गया है चौवालीस से, बाल को लिखा गया है थर्टी वन, तो प्ले की कोडिंग बतानी है। तो गोल्फ की सबसे पहले हम प्लेस वैल्यू लिखते हैं, तो डायरेक्ट हम प्लेस वैल्यू ही अब लिख ले रहे हैं। देखिए जी की सात प्लस ओ की पंद्रह, एल की बारह और एफ का छः। अब इसको जब हम ऐड करेंगे तो आएगा पंद्रह सात बाईस, बाईस और बारह आएगा चौंतीस, चौंतीस और छः आएगा चालीस। अब देखिए चालीस बना है, चालीस से चौवालीस कैसे बनाएंगे, हो सकता है इसमें चार ऐड कर दिया गया हो तो चौवालीस बन जाएगा हमारा, ठीक है। अब लॉजिक यही आगे चल रहा है क्या, बॉल में क्या हो जाएगा, देखिए बी की प्लेस वैल्यू दो, ए की वन, एल की बारह और डबल एल है फिर से बारह, तो इनको जोड़ेंगे बारह बारह चौबीस और तीन सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। अच्छा लिखा यहाँ कितना है, इकतीस लिखा है, इसका मतलब इसमें भी हम चार जोड़ेंगे तो इकतीस बन जाएगा, ठीक है। अब हमसे पूछा गया है प्ले की कोडिंग, तो प्ले की प्लेस वैल्यू होती है पी की सोलह, एल की बारह, ए का वन और वाई का पच्चीस। अब इसको जब हम ऐड करेंगे सोलह बारह अट्ठाईस एक उनतीस, उनतीस और पांच हमारा हो जाएगा चौंतीस, चौंतीस और बीस हमारा हो जाएगा चौवालीस, ठीक है, चौवालीस। अब इसमें ऐड कितना करना है हमें, चार, सॉरी कहीं गलती हुई है, सोलह बारह अट्ठाईस, अट्ठाईस एक उनतीस, उनतीस और पांच हमारा हो जाएगा उनतीस पाँच चौंतीस, हाँ चौवन हो जाएगा, ये चौवालीस नहीं होगा, चौवन हो जाएगा। अब चौवन में क्या करेंगे हम, चार ऐड कर देंगे, यानी चौवन प्लस चार हो जाएगा अट्ठावन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर अट्ठावन, ठीक है। तो ये हमारा अगला क्वेश्चन है, ठीक है। ये आपके एसएससी सीपीओ 2022 में पूछा जा चुका है। देखिए वैक्सीन को लिखा गया है एक सौ बत्तीस बटे सात और मास्क को लिखा गया है बहत्तर बटे पांच। अब यहाँ पर देखिए दो नंबर हैं, तो जो नीचे वाला नंबर है सात अब ये जो नंबर है ये टोटल नंबर ऑफ लेटर का की संख्या है। देखिए यहाँ पर वैक्सीन में सात लेटर हैं, दो दो चार दो छह एक सात, इसलिए सात लिखा गया है। मास्क में पांच लेटर है तो नीचे पांच लिखा गया है। इसका मतलब देखिए सैनिटाइज में दो दो चार दो छह दो आठ लेटर हैं तो नीचे कितना आएगा, आठ आएगा, ठीक है। अब आठ हमारा दूसरे ऑप्शन में नहीं है, तीसरे में नहीं है, यानी ऑप्शन या तो ए बनेगा या बी बनेगा, सी डी बनेगा। अब यहाँ पर हम देखते हैं ऊपर वाला नंबर कैसे बन रहा है। तो देखिए मास्क सबसे छोटा है तो इसको हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मास्क की अगर हम प्लेस वैल्यू लिखेंगे तो, तो हो जाएगी तेरह प्लस एक प्लस उन्नीस प्लस ग्यारह प्लस उन्नीस, ठीक है। अब इसको जब हम ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह एक चौदह, चौदह और नौ हमारा हो जाएगा तेईस, चौदह नौ तेईस, दस तैंतीस हो जाएगा, तैंतीस और ग्यारह चौवालीस हो जाएगा, चौवालीस और नौ, चौवालीस और नौ हमारा हो जाएगा तिरपन, तिरपन दस तिरसठ। अब सिक्सटी थ्री आया है, सिक्सटी सिक्स से बहत्तर कैसे बन सकता है, हो सकता है इसमें नौ जोड़ दिया गया हो। तो ये लॉजिक हमारा पहले वाले में भी काम करना चाहिए, तो इसको भी जल्दी से चेक कर लेते हैं। तो बाईस प्लस एक प्लस तीन प्लस तीन प्लस नौ प्लस चौदह प्लस पाँच, ठीक है। अब इसको ऐड करेंगे तो बाईस एक तेईस हो जाएगा, तेईस और छः, तेईस छः उनतीस, उनतीस और नौ अड़तीस, अड़तीस और चार हमारा बयालीस, दस बावन, पाँच सत्तावन। तो ये सत्तावन बना है, जबकि यहाँ लिखा है एक सौ बत्तीस। इसका मतलब बावन से सत्तावन से एक सौ बत्तीस तो बहुत ज्यादा इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो ये तो लॉजिक यहाँ पर नहीं, इनकी प्लेस वैल्यू का तो लॉजिक नहीं है। तो इनके अपोजिट लेटर एक बार लेकर देखते हैं। तो देखिए एम का अपोजिट क्या होता है, एन, ए का जेड, एस का एच, के का पी और एस का एच। अब इनकी प्लेस वैल्यू कितनी हो जाएगी उसको लिख लेते हैं हम यहाँ पर। तो ये हो जाएगा चौदह प्लस छब्बीस प्लस आठ प्लस सोलह प्लस आठ। अब इसको अगर हम ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, चौदह और छब्बीस हो जाएगा चालीस, चालीस और आठ, ठीक है, चालीस चौदह छब्बीस चालीस, चालीस और आठ अड़तालीस, अड़तालीस और छः हो जाएगा चौवन, दस चौंसठ और आठ बहत्तर। यानी यहाँ पर देखिए इनके अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू ली गई है, तो यहाँ पर बहत्तर आ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, सैनिटाइज में इनके अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू ले लेंगे। देखिए एस का अपोजिट क्या होता है एच, ए का अपोजिट जेड, एन का अपोजिट एम, आई का अपोजिट आर, टी का अपोजिट जी, ठीक है, फिर आई का अपोजिट आर, जेड का अपोजिट ए और ई का अपोजिट we, ठीक है। इन्हीं की प्लेस वैल्यू ऐड करना है हमें। तो आठ प्लस छब्बीस प्लस तेरह प्लस अठारह प्लस सात प्लस अठारह प्लस एक और प्लस बाईस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम यूनिट डिजिट चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर आ, दो दो एक तीन, तीन आठ तीन ग्यारह, ग्यारह सात हो जाएगा, ग्यारह सात अठारह, अठारह आठ छब्बीस, छब्बीस तीन उनतीस, उनतीस और छः हमारा हो जाएगा पैंतीस, पैंतीस आठ हमारा हो जाएगा, पैंतीस आठ हो जाएगा तैतालीस, यानी लास्ट में तीन आएगा। अब देखिए बी ऑप्शन कभी भी बन नहीं सकता था, लास्ट में तीन आ रहा है तो लास्ट में तीन कहाँ, ऑप्शन नंबर ए में ही होगा, यानी ऊपर वैल्यू बनेगी 113, ठीक है, जोड़ने पर। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव, आप ऐड करके पूरा देख लीजिएगा, 113 ही आएगा, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। अब यहाँ पर देखिए ट्रबल को लिखा गया है हंड्रेड और कम्यूट को लिखा गया है सत्तानबे। तो यहाँ पर देखते हैं ये वैल्यू कैसे बन रही। सबसे पहले ट्रबल की जो है प्लेस वैल्यू लिखते हैं, टी की प्लेस वैल्यू बीस प्लस आर की अठारह, ओ की पंद्रह, ठीक है, यू की इक्कीस, बी का दो, एल का बारह और ई का पाँच। अब इसको जोड़ेंगे, बीस अठारह अड़तीस हो जाएगा, अड़तीस पाँच तैंतालीस, तैंतालीस दस तिरपन, तिरपन और एक चौवन और चौवन बीस हो जाएगा चौहत्तर, चौहत्तर और दो छिहत्तर, छिहत्तर और दो हो जाएगा हमारा अठहत्तर, दस अट्ठासी, अट्ठासी और पाँच हो जाएगा तिरानबे, ठीक है। नाइन्टी थ्री आया है और यहाँ पर लिखा कितना है सौ, इसका मतलब इसमें सात हो सकता है जोड़ दिया गया हो, सौ बन जाएगा। तो क्रॉस चेक करते हैं कम्यूट में, तो इसकी प्लेस वैल्यू हो जाएगी तीन प्लस पंद्रह प्लस तेरह प्लस तेरह। अब ये जितना जल्दी आप ऐड करेंगे, मतलब आप मन में भी इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर पंद्रह तीन अठारह, अठारह और तेरह, अठारह और छब्बीस कितना हो जाएगा हमारा, अठारह और छः, अठारह छः चौबीस और बीस, चौबीस और बीस चौवालीस हो जाएगा, चौवालीस और इक्कीस हमारा चौवालीस एक पैंतालीस और बीस पैंसठ हो जाएगा, पैंसठ में बीस जोड़ेंगे पचासी हो जाएगा, पचासी पाँच नब्बे, ठीक है, नब्बे हो जाएगा। अब यहाँ भी देखिए कितना सत्तानबे लिखा है, यानी यहाँ भी सात ऐड किया गया इसमें, ये हो जाएगा सत्तानबे, ठीक है। तो दोनों में सात ऐड हुआ है। अब फ्रैक्शन में देखते हैं क्या बनेगा। इसमें यहाँ पर इसकी प्लेस वैल्यू सबसे पहले लिखते हैं, तो छः प्लस अठारह प्लस एक प्लस तीन प्लस बीस प्लस नौ प्लस हाँ प्लस पंद्रह प्लस चौदह, ठीक है, बराबर। अठारह छः चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस तीन अट्ठाईस, अट्ठाईस और बीस हो जाएगा अड़तालीस, अड़तालीस और नौ हमारा हो जाएगा सत्तावन, सत्तावन पाँच हो जाएगा हमारा बासठ, दस बासठ दस बहत्तर, बहत्तर और चार छिहत्तर, दस छियासी, ठीक है, छियासी बना है। अब देखिए इसमें अगर सात जोड़ते हैं तो यहाँ पर सात जोड़ने पर लास्ट में तीन आएगा इकाई का अंक, लेकिन यहाँ किसी भी ऑप्शन में तीन नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर सात ऐड नहीं किया गया होगा। तो दूसरा भी लॉजिक देखिए हो सकता है, पहले ट्रबल में भी सात लेटर थे इसलिए सात ऐड किया गया हो सकता है, वो कम्यूट में भी सात लेटर है तो यहाँ भी सात ऐड किया जा सकता है। अब फ्रैक्शन में देखिए कितने हैं लेटर, आठ लेटर हैं, तो यहाँ पर हो सकता है आठ ऐड किया गया हो, तो छियासी और आठ हमारा कितना हो जाएगा चौरानबे। अब देखिए चौरानबे हमारा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। यानी यहाँ पर सभी प्लेस वैल्यू ऐड करके फिर कुल अक्षरों की संख्या जो थी वो जोड़ दी गई है, ठीक है। तो ये हमारा छठा क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन है ब्रेक। ब्रेक को लिखा गया दो अठारह दो इक्कीस ग्यारह, ठीक है। तो ये टाइप सेकंड का क्वेश्चन है हमारा, बी आर ई ए के। तो इसको देखते हैं कैसे बनाया गया है। लिखा है दो अठारह इक्कीस ग्यारह, ठीक है। अब यहाँ से देखिए बी की प्लेस वैल्यू दो होती है, दो ही यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। आर की अठारह होती है तो अठारह ये लिखा है, ठीक है, ये आर का आर का कोड हो गया। अब ई देखिए यहाँ पर ई का एक, दो है या इक्कीस लिखा है ये हम नहीं पहचान सकते, क्योंकि यहाँ पर देखिए एक साथ सारे नंबर लिखे हैं। तो यहाँ पर अब लास्ट में देखिए के की प्लेस वैल्यू ग्यारह होती है और ग्यारह यहाँ पर ये लास्ट में लिखा है ये, ठीक है। और ए की प्लेस वैल्यू एक होती है यानी ए का एक ये वाला होगा, तो ई का मतलब यहाँ पर कोड लिखा है दो, ठीक है। अब ई का दो कैसे लिखा गया है, हो सकता है पांच इसका नंबर होता है तो इसमें माइनस तीन किया गया हो, तो आगे क्रॉस चेक करते हैं। देखिए कलर सी के, सी का हो जाएगा तीन, ये देखिए सी का लिखा है तीन, ठीक है। अब ओ का यहाँ पर लिखा है चार भाई, ठीक है। अब ओ का चार कैसे लिखा जा सकता है, पंद्रह से तो चार बनाया कैसे जाएगा, बारह यहाँ पर देखिए ये लिखा है बारह, ठीक है। ओ का फिर से यहाँ पर देखिए कितना लिखा गया है, चार लिखा गया है। यू का इक्कीस होता है और यहाँ पर लिखा गया है पांच, फिर आर का अठारह होता है तो लास्ट में लिखा गया अठारह। तो अब देखिए यहाँ पर लॉजिक क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पर ई जो है वो क्या है, ब्रेक में स्वर है, ई और ए, और यहाँ पर जो है ये स्वर हमें पता है कौन कौन से होते हैं, ए ई आई ओ यू, ठीक है, ये स्वर होते हैं। तो इनकी इनकी संख्या लिख दी, ये पहला स्वर, दूसरा स्वर, तीसरा स्वर, चौथा और ये पांचवा, ठीक है। इसीलिए देखिए कलर में ओ को लिखा गया चार, क्योंकि ओ चौथा हमारा स्वर है तो ओ को लिखा गया चार, ठीक है। और यू हमारा पांचवा स्वर है तो यू को लिखा गया पांच लास्ट से सेकंड वाला, ठीक है। तो यहाँ पर हमसे ट्रिंग की कोडिंग पूछी गई है, तो ट्रिंग की क्या हो जाएगी, I N G, ठीक है। तो टी का तो बी सी होगा, ठीक है, आर का अठारह हो जाएगा। अब आई देखिए हमारा तीसरा स्वर है तो तीन लिखेंगे यहाँ, एन चौदह हो जाएगा और जी सात हो जाएगा, यानी बीस अठारह तीन चौदह सात इसका आंसर होगा, बीस अठारह तीन चौदह सात, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है इसका वो राइट होगा। तो ये हमारा सातवां क्वेश्चन हो गया। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। यहाँ लिखा है गियर को सोलह, हार्ट को पच्चीस, तो लेटेस्ट का कोड बताना है कि क्या होगा। अब देखिए यहाँ पर हम अगर लेटर की प्लेस वैल्यू को प्लस से या कुछ भी करते हैं तो ये सोलह नहीं बना पाएंगे। आप जरा ध्यान से देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन लिखे हैं सारे की सारे ऑप्शन किसी ना किसी के स्क्वायर लिखे हैं, इसका मतलब यहाँ पर स्क्वायर का लॉजिक है। अच्छा ये जो सोलह होता है ये किसका स्क्वायर होता है, चार का स्क्वायर होता है। अब हमें पता है देखिए गियर में लेटर कितने हैं, चार ही लेटर हैं, इसलिए यहाँ पर चार का स्क्वायर कर दिया गया। अब हार्ट में देखिए पांच लेटर हैं टोटल, तो यहाँ पर पांच का स्क्वायर कर दिया गया, यानी जितने लेटर हैं उतना ही स्क्वायर लिखा गया है उसी का। तो लेटेस्ट में दो दो चार दो छह लेटर हैं, यानी छह का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर हमारा जो है सी यहाँ पर जो है राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर एट हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए पिंक को लिखा गया पच्चीस, हार्ट को लिखा गया सोलह, तो फेल की कोडिंग बतानी है क्या। अब देखिए यहाँ पर स्क्वायर का लॉजिक मत लगाइएगा, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन देखिए कोई भी ऑप्शन स्क्वायर नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर स्क्वायर का लॉजिक नहीं है। तो अब देखिए यहाँ पर हम प्लेस वैल्यू ही लिखेंगे, तो पिंक की हो जाएगी सोलह, नौ, एन का चौदह और के का ग्यारह। अब इसको जब हम ऐड करेंगे तो सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस और चौदह ग्यारह पच्चीस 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 पचास हो जाएगा। अब यहाँ पचास से पच्चीस बनाना है, यानी दो से भाग कर देंगे तो पच्चीस बन जाएगा, ठीक है। आगे क्रॉस चेक करते हैं कि यही लॉजिक है। हार्ड का लिखते हैं आठ प्लस पाँच प्लस एक प्लस अठारह, तो ये हो जाएगा आठ पाँच तेरह एक चौदह, चौदह और अठारह हो जाएगा हमारा बत्तीस, ठीक है। अब बत्तीस का आधा कितना होता है, सोलह होता है। तो यहाँ पर सभी को ऐड करके हाफ कर देना है, तो फेल का हो जाएगा छह प्लस एक प्लस नौ प्लस बारह, छः एक सात, सात नौ सात सोलह, सोलह और बारह हो जाएगा अट्ठाईस, और अट्ठाईस का आधा कितना होता है, चौदह। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा राइट है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन। अगला है क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमें, यहाँ पर अब जो से, सेकंड टाइप है वो हमारा नहीं है। यहाँ पर अगर आप लेटर की प्लेस वैल्यू से नंबर बनाना चाहोगे तो नहीं बना पाओगे। देखिए यहाँ पर क्या है, ये हमारा कॉमन कोडिंग का क्वेश्चन है, जिसमें हमने आपको बताया था जो नंबर या लेटर जिस लेटर के नीचे लिखा होता है वही उसका कोड बन जाता है। देखिए दोनों में आपको कुछ कॉमन मिल रहा होगा, great G R E A T, और इसका लिखा गया है नौ छः तीन दो एक। दूसरा लिखा गया है T A L M N, इसको लिखा गया है एक दो चार पाँच सात। देखिए दोनों में कॉमन हमें क्या क्या मिला है, ए कॉमन मिला, ए के नीचे दो लिखा है, यहाँ भी ए है, ए के नीचे दो लिखा है। फिर देखिए यहाँ पर और क्या कॉमन मिला, टी, टी के नीचे एक लिखा है, यहाँ भी टी के नीचे एक लिखा है, ठीक है। तो हमसे पूछा है रियलम की कोडिंग क्या होगी, R E A L M, R E A L M. तो आर की देखिए कोडिंग क्या है, आर के नीचे कितना लिखा है, छह, तो यहाँ पर आर का छह हो जाएगा। ई का कितना है, ई का तीन है, तो यहाँ तीन हो जाएगा। ए का दो, तो ये दो हो जाएगा। एल का है यहाँ पर चार, तो एल का चार हो जाएगा। और एम के नीचे है पांच, तो ये पांच हो जाएगा। यानी छह तीन दो चार पांच इसका राइट आंसर होगा। तो छह तीन दो चार पांच यानी ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा वो राइट है, ठीक है। तो ये दसवां क्वेश्चन जो था हमारा, ये कॉमन कोडिंग का क्वेश्चन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। अब यहाँ पर देखिए कंट्री लिखा गया है और इससे ये जो है कोड इसका बनाया गया है। तो ये अब कंट्री, ये सेकंड टाइप का क्वेश्चन है हमारा, ठीक है। तो कंट्री को लिखा गया है C O U N T R Y, इसको लिखा गया है चार चौदह बीस पंद्रह इक्कीस, इक्कीस के बाद उन्नीस और छब्बीस, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं क्या हुआ है। देखिए सी की प्लेस वैल्यू तीन होती है तो तीन से चार बनाया जा सकता है, यानी प्लस वन करके, ठीक है। तो तीन से चार बन गया। जब पंद्रह होता है ओ की प्लेस वैल्यू, और यहाँ कितना है चौदह, यानी नीचे इसमें क्या किया गया माइनस वन किया गया। फिर यू इक्कीस होता है, यहाँ भी देखिए इक्कीस से बीस बनाए माइनस वन किया जाएगा।
उसके बाद ये एन चौदह है, चौदह में प्लस वन करेंगे तो पंद्रह आ जाएगा। बीस में भी प्लस वन किया गया है, इक्कीस आ जाएगा। अठारह में प्लस वन करेंगे उन्नीस आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर पच्चीस में प्लस वन करेंगे तो छब्बीस आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कुछ लेटर में तो प्लस किया गया, कुछ में माइनस किया गया है। तो यहाँ पर ओ और यू ऐसे ही दो लेटर थे जिसमें माइनस वन किया गया है। और ये क्या है, स्वर है हमारे। तो देखते हैं क्या स्वर का लॉजिक तो नहीं चल रहा है। तो देखिए प्यूपल में इसकी क्रॉस चेक कर लेते हैं। देखिए दूसरा लेटर यहाँ पर ई है। अच्छा पी की प्लेस वैल्यू सोलह होती तो सत्रह लिखा गया, देखिए यहाँ पर यहाँ ये। अब ई पाँच नंबर पे आता है तो इसमें क्या किया गया, एक माइनस कर दिया गया, ये यहाँ पर लिखा है चार। इसका मतलब जितने स्वर हैं उसमें एक माइनस हो रहा है और जो व्यंजन है उसमें एक प्लस हो रहा है। तो हमसे पूछा गया हाईवे की कोडिंग क्या होगी, highway H I G H W A Y, ठीक है। अब देखिए लास्ट में हमारा 26 आएगा क्योंकि ये 25 है, लास्ट में आएगा 26 और लास्ट में 26 सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। शुरुआत वाला भी आठ है ना, तो आठ क्या हो जाएगा, इसमें प्लस वन होके होके नौ बन जाएगा। और आई क्या है, स्वर है हमारा, ये नौ नंबर पे आता है तो इसमें हम माइनस एक कर देंगे तो ये आठ हो जाएगा, ठीक है। तो नौ आठ यहाँ इसी में ही है शुरुआत में, तो ये ऑप्शन नंबर वन जो है इसका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। यहाँ पर लखनऊ को लिखा गया है छह, पटना को लिखा गया है पांच, तो हमें राजस्थान का कोड बताना है कि क्या होगा। अब देखिए यहाँ पर जो लॉजिक यूज हुआ है वो टोटल नंबर ऑफ लेटर का जो लॉजिक यूज हुआ है। देखिए लखनऊ में कितने लेटर हैं, दो दो चार दो छह एक सात, सात लेटर हैं। अब बताइए सात से छह कैसे बनाए गए, माइनस एक करके। इसी तरीके देखिए पटना में दो दो चार दो छह लेटर हैं, छह में माइनस एक कर देंगे तो पांच आ जाएगा। तो राजस्थान में है दो दो चार दो छह दो आठ एक नौ लेटर हैं, यानी नौ माइनस वन हो जाएगा आठ, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ये बारह नंबर क्वेश्चन हमारा हो गया। दोस्तों क्लास अगर पसंद आ रही हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करिएगा, ठीक है, और कमेंट करके जरूर बताइएगा क्लास आपको कैसी लगी। अब देखिए कट लिखा है, कट को कोड किया गया है पांच तेईस बाईस में, तो इसको देखते हैं कैसे कोड किया गया होगा। सेकंड टाइप का क्वेश्चन है हमारा पांच तेईस बाईस। अब यहाँ पर हम इसको तेईस को दो तीन भी पढ़ सकते हैं, तेईस भी पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इनकी प्लेस वैल्यू लिखते हैं तीन इक्कीस और बीस। अब देखिए तीन से पांच अगर बनाते हैं तो प्लस टू करना पड़ेगा, इक्कीस से तेईस बनाते हैं यहाँ भी प्लस टू करना पड़ेगा, और बीस से बाईस बनाते हैं तो यहाँ भी प्लस टू करना पड़ेगा, यानी सभी में प्लस टू हुआ है। क्रॉस चेक करते हैं कैन में, तीन दो पांच हो जाएगा, ये लिखा है, एक और दो तीन हो जाएगा और चौदह दो सोलह हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ सभी में प्लस टू हुआ है, तो टी प्लस यहाँ पर एच आठ दो दस हो जाएगा, दस सभी में है, ठीक है। फिर नौ और दो ग्यारह हो जाएगा, नौ दो ग्यारह हो जाएगा और बीस दो बाईस हो जाएगा, यानी दस ग्यारह बाईस हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, दस ग्यारह बाईस, ठीक है।
अब लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर पंद्रह, और ये क्वेश्चन आपको बताना है, ठीक है, इसका आंसर आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि क्या होगा, ठीक है। तो ये दोस्तों आज हमारी हो गई नंबर कोडिंग की क्लास। उम्मीद करते हैं आपको क्लास पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे जिसमें हम नंबर mix कोडिंग जो हमारा टाइप बचा हुआ है उसको हम वहां पर डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। आप सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।